हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको बताने वाले पीएफ से संबंधित एक और बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आप भी अपना करेक्शन कराना चाहते हो पीएफ में या यूएनए में, आपका किसी प्रकार का कोई मिसमैच आ रहा है, आपका अगर फादर नेम सही नहीं है, आपका सर्विस डिटेल सही नहीं है, तो आप उसको सही से कर पाओगे। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो के अंदर फादर नेम, मदर नेम और रिलेशनशिप को किस प्रकार से चेंज करते हैं। अगर आपकी भी ये गलत हो चुकी है किसी कारण से और कंपनी ने गलत कर दी है या आपके द्वारा गलत हो चुकी है किसी भी कारण से, और या फिर आपका रिलेशनशिप सही नहीं लगा है, फादर नेम मदर नेम जुड़ा हुआ नहीं है, तो दोस्तों आज आपको बताएंगे हम इस के अंदर वीडियो के अंदर आपको यही प्रोसेस बताएंगे कि किस प्रकार से आप खुद से अपना join declaration फॉर्म भर के करेक्शन कर पाओगे अपने पीएफ या यूएनए के साथ। आपकी डिटेल एकदम सही हो जाएगी, आपको किसी प्रकार कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप अपना पीएफ का पैसा आराम से निकाल पाओगे। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, बस इस वीडियो के अंत तक आपको पूरा बने रहना है। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम पीएफ से संबंधित वीडियो डालते हैं जो आपकी पूरी हेल्प करती है। तो चलिए वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताते हैं। दोस्तों एक चीज़ और बता देते हैं आपको, नया अपडेट आ गया है जिससे आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और दसवीं बारहवीं की मार्कशीट, ड्राइविंग लाइसेंस से भी आप फादर नेम, मदर नेम को आराम से चेंज कर पाओगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पर जाकर E P F O type कर देना है। तो यहाँ से दोस्तों आपको सबसे पहले जो ऑप्शन दिखता है E P F O provident fund organisation की जो साइट है, इसके ऊपर आपको यहाँ पर यूएन का जो ऑप्शन दिखता है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो क्लिक करने के बाद में आपके सामने इसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आ जाता है। तो यहाँ से दोस्तों आपके सामने ये जो आता है, यहाँ से आपको लॉगिन होना होता है। तो लॉगिन के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर अपना जो भी आपका यूएनए नंबर है बारह डिजिट का वह डाल देना है, ठीक है। पासवर्ड आपको यहाँ डालना होता है। अब आप यूँ मत कहना कि पासवर्ड कहाँ से लाए, तो पासवर्ड आपको जब आप अपना यूएनए नंबर को एक्टिवेट करते हो तो उस समय पासवर्ड आपको मिलता है, ठीक है। उस पासवर्ड को नया पासवर्ड जनरेट कर लेना। कैसे करते हैं उसका ऑलरेडी चैनल पर वीडियो जाके देख लेना। अगर पासवर्ड कैसे भी काम नहीं कर रहा और एकदम बिल्कुल काम नहीं कर रहा तो नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखता है, मैं आपको दिखा देता हूँ ये वाला, इससे फॉरगेट पासवर्ड कर लेना। अब ये वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी कि नया पासवर्ड कैसे बनाएं और हम पीएफ का पासवर्ड भूल गए, यूएनए का पासवर्ड भूल गए, उसको कैसे बनाएं, वो वीडियो जाके देख लेना, ठीक है। नया पासवर्ड जब आप, आपके पास आ जाए तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, यूएनए नंबर डाल देना है, यहाँ पर पासवर्ड आपको डाल देना है। ये जो कैप्चा आपको नज़र आ रहा है, इस कैप्चा को आपको सेम डालना है, सेम मतलब कि जैसा है इस जिसमें जो भी लिखा हुआ है सेम आपको डालना है, छोटा बड़ा और कैपिटल लेटर्स, स्मॉल लेटर्स, या फिर हम कह सकते हैं गणितीय अंक होते हैं, वह आपको यहाँ डाल देना है। उसके बाद आपको साइन इन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ से साइन इन हो जाता हूँ। फिर दोस्तों यहाँ से आपको लॉगिन सेकंड फैक्टर, ठीक है, तो उसका आपको एक मैसेज आता है। उसके बाद आपको एक वन टाइम पासवर्ड आपको यहाँ डालना होता है। अब वन टाइम पासवर्ड आपको कहाँ पहुँचेगा, आपके जो आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है ना उसके ऊपर वह आता है, ठीक है। उसको आप चेक करना, उसके ऊपर एक ओटीपी आता है, उसको आपको डालना है इस जगह पर। और नीचे की तरफ मैं आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके दिखाता हूँ यहाँ पर।
यहाँ पर दोस्तों वन टाइम पासवर्ड डालना है। इस जगह पर ये जो कैप्चा है ना, इसको आपको यहाँ डालना है और आपको एक सबमिट का ऑप्शन दिखेगा, इस सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना। तो दोस्तों मैं जो आपको बता रहा हूँ आपको ध्यान देना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर वी वाला जो ऑप्शन दिख रहा है ना, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते के साथ डॉक्यूमेंट होता है, फादर नेम मदर नेम का डिटेल होती है, वह आप यहाँ से चेक कर पाओगे। प्रोफाइल पर क्लिक करके आपको देख लेना है कि आपका फादर नेम गलत कहाँ से है, क्या स्पेलिंग का मिसमैच है, तो उसको चेक करने के लिए आपको प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर यह डिटेल आपको चेंज करनी होती है, क्योंकि जब आप अपना पीएफ का पैसा पूरा निकालते हैं तो आपका अगर father name mother name relationship सही नहीं है, गलत है, तो आपका फॉर्म सबमिट नहीं होता है, सेटल्ड नहीं होता है, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको मैं दिखा देता हूँ। चेंजिंग के लिए आपका जो नेम होता है पर्सनल यहाँ दिखाता है अपना, ठीक है, और यहाँ से आपका जो फादर हस्बैंड नेम, ठीक है, मदर नेम होता है तो वह आपको यहाँ दिखाता है। तो यहाँ पर जो स्पेलिंग है आपकी यहाँ पर शो करती है, जो भी नेम होता है, ठीक है। रिलेशनशिप आपका यहाँ से सेम आपको यहाँ चेक कर लेना है, जो रिलेशन है आपका फादर है या मदर है, ठीक है, तो ये रिलेशनशिप में आता है। कभी कभी कुछ लोगों की रिलेशनशिप भी यहाँ से नहीं जुड़ी होती या फादर नेम और हस्बैंड नेम होता ही नहीं है, तो उसको भी आप आराम से एडिट कर पाओगे, डाल पाओगे, ठीक है ना। तो यहाँ से उसको आपको चेक कर लेना है। पहले ये सुविधा क्या है, join declaration फॉर्म की ऑनलाइन नहीं होती थी, ऑफलाइन होती थी। ऑफलाइन से ही आप अपना father name mother name relationship को चेंज कर पाते थे, लेकिन अब दोस्तों इसको आप ऑनलाइन कर पाओगे join declaration फॉर्म भर के। तो ये मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, सही से आपको वीडियो देखना है, वीडियो में पूरा बने रहना। आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर एक मैनेज का ऑप्शन आपको आता है, इस पर आपको क्लिक करना है। मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। दोस्तों जो join declaration फॉर्म है वह अब आप ऑनलाइन भर पाओगे। तो उसके अनुसार मैं जो बात बता रहा हूँ आपको, यहाँ पर बहुत ज़्यादा समस्या आती थी आपको फादर नेम चेंज करने के लिए, ठीक है। तो सबसे बड़ी जो समस्या थी फादर नेम चेंज करने की, तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा join declaration फॉर्म। इस फॉर्म को भर के अब आप अपना अपना जो प्रोफाइल है उसके अंदर जो भी आपका नाम है पिताजी का या मदर का उसमें जुड़ा हुआ है रिलेशनशिप में, तो उसको आप आराम से सही कर पाओगे ऑनलाइन तरीके से। अब दोस्तों मैं जो आपको बात बता रहा हूँ उस पर आपको ध्यान देना है। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हो, अब दोस्तों आपको यहाँ पर दिखता है आपकी जो मेंबर आईडी थी वह यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेनी है। जितनी भी कंपनी ने आपने काम किया है वह सभी की आपको मेंबर आईडी यहाँ पर नजर आएगी। आपको फिर उसके बाद गेट डिटेल्स वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ से गेट डिटेल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों जो ईपीएफओ का रूल है उसके अनुसार आपको चलना है। यहाँ पर बोला गया है कि आपको ये तीनों डिटेल सही से भरनी है, जैसे कि फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, ठीक है। अब फर्स्ट के अंदर आपका जो अपडेट डिटेल्स, मतलब कि आप किस चीज़ में सुधार करना चाहते हो। अब join declaration फॉर्म से आप father name mother name relationship को तो चेंज कर ही पाओगे, लेकिन इसमें बहुत चीज़ें का अब आप अपना सुविधा ले पाओगे। 11 ऑप्शनों को यहाँ ऐड किया गया है। 11 ऑप्शन जो भी आपका डिटेल है उसके अंदर आप सही कर पाओगे। जैसे कि मैं मौखिक रूप से आपको बता देता हूँ, अपना join declaration फॉर्म भरने के लिए आपका फादर नेम मदर नेम हो गया, खुद का जो आपकी डिटेल है नेम करेक्शन होता है, नेम में कोई डिटेल में चेंजिंग करना है, फादर नेम की स्पेलिंग में कोई गलती है तो उसको सही करना है आपको, या फिर आपका आपका ज्वाइनिंग डेट गलत डल गया है, एक्सिट डेट गलत डल गया है, रीजन गलत डल गया है एक्सिट डेट मारने का, ठीक है, तो वो चीज़ भी आप चेंज कर पाओगे। डेट ऑफ बर्थ गलत है वो भी आप चेंज कर पाओगे। स्वयं खुद की डिटेल जो स्वयं की होती है, स्वयं का मतलब आपकी खुद की जो पर्सनल डिटेल होती है वह आप आराम चेंज कर पाओगे। कंपनी द्वारा जो डिटेल भरी जाती है वो जो डिटेल अगर मिसमैच हो जाती है तो वो भी आप सही कर पाओगे। तो मैं आपको सभी चीज़ें बताऊंगा। दूसरा ऑप्शन आता है जो भी डिटेल आप भरते हो अपना चेंजिंग के लिए वह आपको अपडेट डिटेल्स में से कर देना है, ठीक है। अब यहाँ से अपलोड डॉक्यूमेंट, उसको सही करने के लिए कुछ उसके अनुसार आपको चलना होता है और उसके अनुसार आपको डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होता है। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट पर जब आप जाते हो ऑप्शन को भर के तो डॉक्यूमेंट आपको डालना होता है, ठीक है। अब यहाँ से प्री सबमिट एप्लीकेशन, तो उसको आपको थर्ड ऑप्शन से डाल देना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से अपना जो फादर नेम है उसको चेंज करेंगे, उसको भरने का जो तरीका है वह मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके दिखाता हूँ।
अब दोस्तों मैं आपको जो चीज़ बोल रहा हूँ आपको ध्यान देना है। यहाँ पर सबसे पहले जो डिटेल आती है वह आपका आता है आधार के नंबर, ठीक है। आपका अवेलेबल जो डिटेल है और चेंज रिक्वेस्ट है, चेंज रिक्वेस्ट के अंदर जिस जिसके ऊपर पेंसिल का आइकन होता है उसी को ही आप अपना चेंज कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको ध्यान देना है जो मैं बोल रहा हूँ आपको। पहला तो मैंने बोल दिया अवेलेबल डिटेल, मतलब कि कंपनी के पास या ईपीएफओ के पास आपकी जो डिटेल है वह है अवेलेबल डिटेल वाली। इसके अंदर जो भी रिकॉर्ड होगा इस जगह पर जो भी रिकॉर्ड आपका मतलब कि ईपीएफओ के पास है वह उसके पास अवेलेबल है डाटा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर आप लॉगिन हो पाते हो और join declaration फॉर्म भर रहे हो तो आपको चेंज रिक्वेस्ट, ये आपको जो दिख रहा है, इस चेंज रिक्वेस्ट से आप अपना कोई भी चीज़ अगर आपकी गलत हो गई है उसको आप आराम से चेंज कर पाओगे, ठीक है। जैसे जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ आपको समझना है और ध्यान देना है। ये अपडेट जो पर्सनल खुद की डिटेल होती है वही होती है, इसको आप खुद से सही कर पाओगे, ठीक है ना, इसको चेंज कर पाओगे। अब दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान देना, जैसा मैं आपको बता रहा हूँ आपको ध्यान देना है। यहाँ पर जो जो चीज़ आप चेंज कर पाओगे यह है आपका सबसे पहले नेम आता है, ठीक है, नेम को आप चेंज कर पाओगे, ठीक है। दूसरा आपका आता है डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, इसको भी आप आराम से चेंज कर पाओगे। तीसरा आपका आता है यहाँ पर जेंडर, ठीक है, जो भी आपका मेल फीमेल है वह आप आराम से चेंज कर पाओ। यहाँ से दोस्तों चौथा आता है आपका सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही एक ऑप्शन ऐसा था जिसको आप ऑनलाइन चेंज नहीं कर पाते थे और इसको ऑफलाइन ही चेंज आप कर पाते थे। लेकिन अब join declaration फॉर्म भर के आप ये जो आपको है यही ऑप्शन सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका, मैं आपको दिखा देता हूँ, जिसके अंदर आपका होता है फादर मदर नेम का जो रिलेशनशिप है उसी की बात कर रहा हूँ। रिलेशनशिप को आप आराम से चेंज कर पाओगे और फादर नेम मदर नेम को भी आप आराम से चेंज कर पाओगे, ठीक है, इसी की बात कर रहा था। तो यह अब सुविधा आप आपको ऑनलाइन दे दिया है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं तो नीचे की तरफ जो ऑप्शन दिखता है आपको मैरिटल स्टेटस, इसमें अंदर कोई डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ से अगर नेशनलिटी आपकी इंडिया है तो ये भी आपका चेंज आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। तो मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ है पर्सनल जो डिटेल है उसके अंदर आप क्या क्या चेंज कर पाओगे ये हम आपको दिखा दिया है और समझा भी दिया है। लेकिन जो हम बात कर रहे हैं जो हम चेंज करेंगे वो ओनली फॉर हमारा फादर मदर नेम का जो रिलेशनशिप है इसी को हम चेंज करेंगे। इसमें क्या है चेंजिंग करना वह भी हम आपको बताएंगे। यहाँ पर एक स्पेलिंग या फिर हम कह सकते हैं एक वर्ड का मिस आ रहा है जो कि यहाँ पर ई लगा हुआ है इस जगह पर, तो यहाँ पर ई की जगह है, तो यहाँ पर आपको समझ में आ रही होगी जो मैं आपको बोल रहा हूँ, यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारी जो मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है ना। यहाँ से सर्विस डिटेल या आपकी पर्सनल डिटेल, उसको भरने के बाद में डॉक्यूमेंट का के लिए आपको जाने के लिए चौकोर पर क्लिक करके प्रोसेस पर क्लिक करना होता है, तब जाके आपका आगे डाटा खुलता है जिसको आप डॉक्यूमेंट अपलोड वगैरह करते हो, ठीक है। वो तो चलिए हम फादर नेम को चेंजिंग करेंगे, तो चलिए मैं उस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने आपको सभी डिटेल दिखा दी है, तो चलिए फादर नेम वाले ऑप्शन पर हम यहाँ से चेंजिंग करेंगे। मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो नेम है ना, इसमें थोड़ा सा स्पेलिंग का मिस है। यहाँ पर राजेंद्र जो लिखा हुआ है इसके अंदर ई आ रहा है, तो ई को हम यहाँ से चेंजिंग करेंगे, ये वाला ई को, ठीक है। लास्ट वाला जो ई आ रहा है इधर, इसको चेंजिंग करेंगे। इसके लिए आपको यहाँ पर ई वाला जो ऑप्शन है इसी की बात कर रहा हूँ, इसको चेंज करेंगे, ठीक है। इसमें जो अवेलेबल डिटेल है इसको चेंज कर देंगे। चेंज रिक्वेस्ट में हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ना ऑप्शन, मैं आपको दिखा देता हूँ, पेंसिल का आइकन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो हमारी डिटेल है वह हमारी जो अवेलेबल डिटेल है उसको चेंज रिक्वेस्ट से हम चेंज करेंगे। तो उसके लिए पेंसिल का आइकन पर जैसे हमने क्लिक किया है तो यहाँ पर लिखने के लिए ऑप्शन आ गया है और यहाँ पर एक क्रॉस का सा निशान आ गया है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपको दिख भी रहा होगा। अब दोस्तों जो ये ऑप्शन है इसमें हम आराम से लिखावट कर पाएंगे, जो भी हमको चेंज करना है वह आराम से हम डिटेल चेंज कर पाएंगे, ठीक है ना। तो चलिए मैं यहाँ से अपना चेंज करता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, यहाँ पर हम चेंज कर चुके हैं, मतलब कि यहाँ पर ओनली फॉर एडिट कर चुके हैं। सेव डॉक्यूमेंट और अपलोड करने का तरीका अलग है। यहाँ पर पहले आप देख लीजिए जो राजेंद्र लिखा हुआ है उसके अंदर आपको फर्स्ट के अंदर जो अवेलेबल डिटेल है इस जगह पर, उसके अंदर आपको ई दिख रहा होगा, ठीक है ना, जहाँ पर मैंने तीर के निशान से भी आपको समझा रखा है। और अगर आप इसमें एडिट वाले में देखोगे यहाँ पर इस जगह पर, तो आपको नजर आएगा कि ई की जगह ए लिख दिया गया है, ठीक है ना। तो चेंजिंग थोड़ी इधर यही थी और इसको एडिट करना था या इसको चेंजिंग करना था, चेंज रिक्वेस्ट इसकी ही डालनी थी। रिलेशनशिप है जो आपको दिख रहा होगा, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर जो फादर है वह डिटेल सही डली हुई है, आपको दिख भी रही होगी, ठीक है ना, फादर की, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से सब सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वही मैं आपको दिखा रहा हूँ और समझा रहा हूँ, आपको ध्यान देना है। यहाँ पर ये डल चुका है, नीचे की तरफ हम उसी ऑप्शन पर चलेंगे। हमको यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई और डिटेल नहीं छेड़नी है, ये सर्विस की जो डिटेल है ये भी नहीं छेड़नी, हमको डायरेक्ट जाना है नीचे वाला ऑप्शन पर। तो उसके लिए क्या करना है, हम जाएंगे नीचे की तरफ। तो मैंने वही डिटेल सब कुछ भर ली है, आपको मैं दिखा भी चुका हूँ। और उसको बाद आपको यहाँ चौकोर पर क्लिक कर देना है और प्रोसेस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करके आगे बढ़ता हूँ। आप दोस्तों यहाँ से देखिए फर्स्ट जो प्रोसेस है आपका कंप्लीट हो चुका है, अपडेट डिटेल्स आपकी कंप्लीट हो चुकी है। दूसरे ऑप्शन पर यहाँ पर आ गया है, ब्लू कलर का लिखा आ गया है, ठीक है। ऐसे ही इसको कंप्लीट करेंगे। अपलोड डॉक्यूमेंट में क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पर मांगता है, तो चलिए उस ऑप्शन पर चलते हैं। अब दोस्तों यहाँ से आपको जो आप फादर नेम मदर नेम के अंदर जो भी चेंजिंग करना चाहते हो नेम में, उसके लिए डॉक्यूमेंट आपको दोस्तों यहाँ पर दो डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो दो डॉक्यूमेंट डालने के लिए आपको एक डॉक्यूमेंट इधर डालना, दो
मतलब दूसरा इधर डालना है, दो डॉक्यूमेंट होते हैं टोटल, ठीक है।
तो उसके लिए डॉक्यूमेंट आपको सेलेक्ट करना है इस जगह से, ठीक है। यहाँ पर बोला गया ना डॉक्यूमेंट अपलोड, ये लिखा हुआ है, ठीक है। उसके लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है कि आप कौन सा डॉक्यूमेंट लगा रहे हो, ठीक है। उसके बाद जब आपका सेलेक्ट हो जाएगा, चूज फाइल पर क्लिक करके आपको उसको फोटो लगाना है पीडीएफ में। यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करके आपको पीडीएफ लगा देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है, ठीक है। तो चलिए सेलेक्ट करते हैं हमारा डॉक्यूमेंट को। डॉक्यूमेंट आपको करना है, उसके लिए यहाँ पर बर्थ सर्टिफिकेट, यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर सेलेक्ट डॉक्यूमेंट करने के लिए birth certificate, ration, PDS photo card, pensioner pension का फोटो कार्ड और यहाँ पे passport, father name, mother name, ठीक है। इसको चेंज करने के लिए यह डॉक्यूमेंट की अलाउडिंग है। लेकिन दोस्तों अब इसके अंदर जो चीज़ मैं आपको बोल रहा हूँ वह अब आप नया डिटेल के साथ अपना चेंज भी कर पाओगे, जिसके अंदर आप अपना Aadhaar card, PAN card, driving licence और आपका दसवीं बारहवीं की मार्कशीट के अनुसार भी आप कर पाओगे। तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको एक फ़ोटो के माध्यम से दिखा देता हूँ। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ देख पाओगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये जो यहाँ पर डाटा है, इधर इस प्रकार का कोई भी अभी अपलोड नहीं किया है या फिर यहाँ पर अभी किसी प्रकार का आपको देखने को नहीं मिलेगा डॉक्यूमेंट। जो मैं आपको बोल रहा हूँ Aadhaar card, PAN card, driving licence, ठीक है, दसवीं बारहवीं की मार्कशीट जो आपकी होती है, ठीक है, उसके अनुसार अब आप कर पाओगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर वह ऑप्शन अभी यहाँ जोड़े नहीं गए हैं। मैंने आपको फोटो के माध्यम से दिखाया था क्योंकि यहाँ पर ईपीएफओ ने 11 मार्च 2024 को सर्कुलर ला दिया है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। लेकिन इसके अंदर अपडेट या चेंजिंग करने के लिए ईपीएफओ को थोड़ा सा आ, मतलब कि यहाँ पर टाइम लगेगा चेंजिंग करने के लिए, तो वह ऑप्शन भी अब आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। आधार का आधार की बेस पे भी आप अपना फादर नेम मदर नेम को चेंज कर पाओगे, रिलेशनशिप को, और यहाँ से आप अपना पैन कार्ड की मदद से भी कर पाओगे, और आप अपना जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस होता है उससे भी कर पाओगे, और आप अपना दसवीं बारहवीं की मार्कशीट के बेस पे भी कर पाओगे चेंजिंग, ठीक है ना। तो आपको मैं जैसे जैसे समझा रहा हूँ आपको उसके अनुसार मैं आपको जो बता रहा हूँ आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो चलिए डॉक्यूमेंट हम हमारा इन डॉक्यूमेंट की बेस से ना करके हम जो इसमें से जो पहले से दिखे दिए गए हैं डॉक्यूमेंट उनको अपलोड करके देखते हैं। इसे दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट हमारा है सेलेक्ट हो गया है, बर्थ सर्टिफिकेट हमने लिया है, दूसरा हमने पासपोर्ट सॉरी पासपोर्ट और फादर नेम का जो लिया है, ठीक है। चूज फाइल से क्लिक करें पीडीएफ वगैरह सेलेक्ट कर दिया है। अब यहाँ से डॉक्यूमेंट जो अपलोड का ऑप्शन जो आपको दिख रहा है इस ऑप्शन पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंट हमारा अपलोड हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या है, ये तीनों जो डिटेल है ये कम्प्लीटली भरनी होती है, जैसे कि अपडेट डिटेल्स हो गया, अपलोड डॉक्यूमेंट्स मैं आपको दिखा चुका हूँ, डॉक्यूमेंट आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। उसके बाद में लास्ट जो आपका ऑप्शन बचता है थर्ड वाला, जिसमें लिखता है प्रीवी सबमिट एप्लीकेशन, तो दोस्तों ये ऑप्शन भी आपको कम्प्लीटली करना होता है। यहाँ से यह जो तीनों डिटेल है अगर आपकी कम्प्लीटली भर देते हो तो यह आपका सही प्रोसेस के साथ आपका जो फॉर्म है वह सबमिट हो जाता है। उसके बाद में दोस्तों आपको जो नेक्स्ट ऑप्शन है उसको एक बार मैं आपको बता देता हूँ। जो आपने डिटेल अपनी भरी है
जो आपने अपना join declaration फॉर्म भरा है, चाहे आपने सर्विस डिटेल से संबंधित भरा हो, चाहे आपने पर्सनल डिटेल्स को सुधरवाने के लिए भरा हो। तो दोस्तों आपको क्या है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि हमने जो चेंजिंग किया था वह था हमारा फादर नेम से संबंधित, ठीक है। स्पेलिंग का मैं आपको दिखा चुका हूँ ऑलरेडी और समझा भी चुका हूँ। तो इस प्रकार से अगर आप भी अपना डॉक्यूमेंट को सही से भरते हो, सभी से एडिट करते हो, जो भी आपको सही सुधरवाना है, जो भी join declaration के द्वारा करेक्शन आपको कराना है, तो ये आप सब कुछ खुद से कर पाओगे। लेकिन कब कर पाओगे? जब आप लॉगिन हो पा रहे हो, क्योंकि जब तक आप लॉगिन नहीं होगे अपने पीएफ या यूएनए और पासवर्ड की मदद से, जब तक आप नहीं कर पाओगे, तो उसके लिए लॉगिन होना जरूरी है। उसके बाद जो भी डिटेल आपको सुधरवानी है तो वह अब आप सुविधा ले पाओगे join declaration फॉर्म के द्वारा। तो मैंने यहाँ पर ये सभी डिटेल भर दी है। अब दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ से जो मैंने ये डिटेल भरी है, इसका जो करेक्शन है ये कुछ से कम से कम 10 से 15 दिन के अंदर इसका करेक्शन हो जाएगा और यह डिटेल हमारी सही हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों हम हमारा पीएफ का पैसा आराम से निकाल पाएंगे फुल एंड फाइनल, और यहाँ से हमारे को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। हमारा पीएफ का जो पैसा निकालने के लिए हम फॉर्म भरते हैं वह आराम से सेटल्ड हो जाएगा, किसी प्रकार की कोई हमें दिक्कत नहीं आएगी। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको जो जानकारी दी है वह फादर नेम को सही करने की जानकारी दी है, लेकिन उसके अंदर भी मैंने कुछ कुछ बेसिक चीज़ें आपको ऐसी समझाई है जो सर्विस डिटेल से संबंधित भी आपको बात बताई है। तो आशा करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और पीएफ से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।